Hey guys, welcome back to my channel. Let's talk about GLC's Show Me Love episode 2 spoiler. So Meena अपनी ऑडिशन देकर घर पे आ जाता है और अपनी आंटी से कहती है वो लोग ऑडिशन की रिजल्ट ऑनलाइन पे अनाउंसमेंट कर देगा। और इधर चेरिन के बॉयफ्रेंड उससे मदद माँगता है और उससे मिलने के लिए बुलाता है। मीना अपने सिलेक्शन के लिए छत पे प्रे करती है और इधर चेरिन उसकी और उसके बॉयफ्रेंड की फ़ोटो देखकर रो रही थी। In the next episode Cherin अपनी बॉयफ्रेंड से मिलने जाएगी क्योंकि उसकी बॉयफ्रेंड उसे हेल्प मांग रहा था। तो चेरिन जब अपनी बॉयफ्रेंड से मिलने जाती है तो उसकी बॉयफ्रेंड उसकी हाथ पकड़ के फिर से रिलेशनशिप में वापस आने के लिए कहता है और जिसके लिए उन दोनों में फाइट हो जाता है। चेरिन अपनी बॉयफ्रेंड से हाथ छुड़ा लेता है और कहता है, मुझे पता है जब हम दोनों डेट कर रहे थे तो मुझे क्या क्या फेस करनी पड़ी। एंड इस बात से उसकी बॉयफ्रेंड भी गिल्टी फील करता है। चेरिन गुस्से में कहती है, डेट के टाइम मैंने जो जो फेस की थी वो आई थिंक मेरे लिए काफ़ी है और मैं ऑलवेज अपने फ्रेंड्स को ही चूज़ करूँगी, वो लोग तुमसे ज़्यादा मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। ये कहने के बाद चेरिन वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में मीना गार्डन में कुछ काम कर रही थी, वहाँ पे चेरिन आ जाती है। दोनों एक दूसरे को अगेन देखकर सरप्राइज हो जाती है। मीना चेरिन से कहती है, तुम फिर से मेरे सामने? अगले सीन में चेरिन और उसकी फ्रेंड किसी के साथ वीडियो कॉल पे थी, जहाँ पे उसकी फ्रेंड कॉल पे कह रही थी, मेरी कार एक्सीडेंट हो गई थी और मेरे पैर में अभी बैंडेड है। साथ में उसकी फ्रेंड ये भी कह रही थी कि किकी मॉम को कुछ भी ना कहने के लिए। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ये किसी के लिए कुछ प्लान है। अगले सीन में चेरिन, उसकी किकी मॉम और उसकी फ्रेंड्स एक नाइट क्लब में होती है, जहाँ पे मीना एक छोटी सी सिंगिंग परफॉर्मेंस कर रही थी और उसकी किकी मॉम के दिमाग में मीना को देखकर कुछ चल रही थी। चेरिन बहुत ही एटीट्यूड के साथ मीना को देख रही थी। चेरिन की किकी मॉम उसे कह रही थी कि मीना को कन्विंस करने के लिए कि वही हो सकती है इस साल की Miss Grand. Okay, thanks for watching and listening this video. I hope you like this video. If you like this video, please give it a like and also subscribe to the channel. And if you follow me in Instagram, my Instagram handle is here. If you gonna follow me, see you soon in next video. Love you guys. Take care and bye.